Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम Sinking Fund के बारे में जानेंगे कि Sinking Fund क्या होता है, इसका कंसेप्ट, और ये कॉलेज एग्जाम में आता है तो इसके लिए कंटेंट जो हमें समझ भी आ जाए और हम क्या अच्छे से लिखे ताकि हमारे अच्छे मार्क्स आ जाए वो देखेंगे। एंड उसकी क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है, ये क्वेश्चन हमें क्या है ऐसे ही बनता है कि Sinking Fund एंड उसकी जो प्रॉब्लम्स है इसमें फेस करनी पड़ती है जो वो वो क्या है हमें एक्सप्लेन करना होता है। तो जो ये पीडीएफ है टेलीग्राम में सेंड हो जाती है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम के लिए। तो हम Sinking Fund का कंसेप्ट देखते हैं। तो Sinking Fund क्या होता है? Sinking Fund refers to a reserve of money. तो बेसिकली एक रिजर्व है, ठीक है, किसका? मनी का, जो कि आप क्या है साइड में रखते हो, set aside by a corporation. कौन रखता है? या तो कंपनी रख सकती है, गवर्नमेंट भी रख सकती है, या कोई भी एंटिटी क्या है साइड में एक गुल्लक बनाती है, एक रिजर्व रखती है ताकि वो रीपे कर सके अपने डेट को जो उन्होंने क्या है कहीं ना कहीं से अगर डेट लिया है उन्होंने, ठीक है, तो उसको क्या है टाइम आने पे रीपे कर सके। और अगर उनको क्या है कुछ टाइम बाद अपना एसेट क्या है रिप्लेस करना है, मतलब वो एक एसेट लाए तो उन्हें पता है कि अच्छा पाँच साल ये चलेगा, तो उस टाइम पे पाँच साल बाद मुझे क्या है इसी एसेट को रिप्लेस करना पड़ेगा, तो उस टाइम पर ज़्यादा कॉस्ट ना आ जाए, इसीलिए आज से ही क्या है रिजर्व बनाने लग जाओ। तो जो वो रिजर्व है कि एक टाइम पर आके अपने एसेट को रिप्लेस करना है, मतलब उस एसेट के बदले दूसरा एसेट लाना है, तो उसे रिप्लेस कर देना है उसके लिए। या फिर पाँच साल बाद मैंने किसी से पैसा आज लिया है, पाँच साल बाद उसको रीपे करना है, तो दो चीज़ें हैं, इन चीज़ों के लिए क्या है रिजर्व आज से ही बना दिया जाता है, साइड में रखा जाता है, तो उसे ही बोलते हैं हम Sinking Fund, ठीक है। कौन बनाती है? कंपनी, गवर्नमेंट और कोई भी एंटिटी जिन्होंने क्या है लिया हो लॉन्ग टर्म लोन कह सकते हैं, या कोई डेट लिया है उन्होंने और उनको रीपे करना है कुछ टाइम बाद, या फिर उनको एसेट को रिप्लेस करना है, ठीक है, at the end of its useful life, जब क्या है उस एसेट की यूजफुल लाइफ हो जाएगी उसके बाद उसको रिप्लेस करना है, तो उसके लिए इसको बनाया जाता है। The purpose of sinking fund is to ensure that there are adequate fund. Purpose क्या है Sinking Fund बनाने का कि भाई एडिक्वेट फंड हो हमारे पास, इनफ फंड हो हमारे पास उस टाइम पे जब हमारे सर में ये फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन आ जाएगी कि हमें क्या है डेट को रीपे करना है, या फिर उस टाइम के लिए जब क्या हमें रिप्लेसमेंट करनी पड़ेगी अपने एसेट की, ठीक है। Sinking fund are commonly established for a long term liability. Obviously बात है, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी जो लंबे समय के बाद हमें रीपे करनी है उसके लिए Sinking Fund को बनाया जाता है, जैसे कि बॉन्ड हो गया, लोन हो गया, अदर डेट हो गया, इसको रीपे करने के लिए Sinking Fund को बनाया जाता है। तो होप आपको मीनिंग ऑफ Sinking Fund क्या है समझ आया हो। अब हम देखते हैं कंपोनेंट्स Sinking Fund के। तो सबसे पहले एक रिजर्व फंड होता है, ठीक है, इसमें मनी को रिजर्व किया जाता है, साइड में किया जाता है, रखा जाता है, ठीक है, Sinking Fund में, ताकि क्या है जब हमें मतलब ये कह सकते हैं कि ये एक्युमुलेट होती रहे, जमा होती रहे, होते रहे, और जब हमें चाहिए तो क्या है हम इसका ये कह सकते हैं कि इससे यूज़ कर सकें। Then है स्केड्यूल पेमेंट्स, क्या है regular contribution are made to sinking fund. क्या है रेगुलरली इसमें क्या किया जाता है, कंट्रीब्यूट किया जाता है इस फंड में, मतलब कि पैसा डाला जाता है एट स्पेसिफिक इंटरवल, मतलब इंटरवल पहले से फिक्स्ड होता है कि ठीक है हर छः महीने में इसमें हम पैसा डालेंगे, ठीक है, तो मतलब वो पहले से डिसाइड किया जाता है। Then this contributions are calculated based on the anticipated future financial requirement. अच्छा, कितना हर महीने हम इसमें डालेंगे तो वो डिपेंड करता है कि आपने कैसा डेट लिया है, तो उसके बेसिस पे क्या आप एंटिसिपेट करते हो कि हमारी फ्यूचर में फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट कितनी है, उस बेसिस पे आप एक अमाउंट डिसाइड करते हो रेगुलरली कि कितना हमें क्या है इस फंड में या इस गुल्लक में डालना है, ठीक है। अच्छा, फिर है डेट रीपेमेंट। क्या बोल रहे हैं कि जो अगर हमें कोई बॉन्ड लिया है, हमने लोन लिया है, तो उसको ही रिपे करने के लिए Sinking Fund बनाया जाता है, ठीक है। इसको यूज़ किया जाता है Sinking Fund को रिपे करने के लिए अपने प्रिंसिपल अमाउंट मैच्योरिटी डेट पे जब होगा। This reduces the financial burden. Basically इससे होता क्या है, जो फाइनेंशियल बर्डन है एंटिटी के ऊपर वो क्या है कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि एकदम से उस टाइम पे पैसा कहाँ से लाया जाएगा, तो आज से ही अगर हमने क्या किया है, साइड में किया है पैसा थोड़ा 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 थोड़ा, तो हमारे ऊपर एकदम से भी ये कह सकते हैं फाइनेंशियल बर्डन नहीं आएगा और हमारे पास पैसा भी इकट्ठा हो जाएगा और हम क्या है मैच्योरिटी डेट पे क्या अपने डेट को रिपे कर सकते हैं, उसकी प्रिंसिपल अमाउंट को रिपे कर सकते हैं। Then एसेट रिप्लेसमेंट। हमने ये पढ़ा था कि Sinking Fund को स्टैब्लिश भी किया जाता है इसके लिए भी कि रिप्लेस कर सके एसेट जब क्या है उस एसेट की यूजफुल लाइफ क्या है हो जाएगी। This is common in industries. इसको क्या है ये कॉमनली इंडस्ट्रीज में किया जाता है जहाँ पे इक्विपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है यूज होता है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है उसको अपग्रेड करवाना है, उसको रिप्लेस करवाना है टाइम टू टाइम, तो बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, तो उसके लिए पहले से ही क्या है Sinking Fund को बनाया जाता है। तो ये कंपोनेंट्स है जिसमें रिजर्व फंड है, ये स्केड्यूल पेमेंट्स इसमें जाती हैं कुछ कुछ टाइम के बाद। देन ये डेट की रिपेमेंट के लिए यूज़ किया जाता है एंड एसेट की रिप्लेसमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। उसके बाद अब हम ये देखते हैं कि कौन कौन से प्रॉब्लम और चैलेंजेस आते हैं Sinking Fund के साथ। तो सबसे पहले बोल रहे हैं इनसफिशिएंट कॉन्ट्रीब्यूशन। क्या बोल रहे हैं, if the entity does not contribute enough to the Sinking Fund. अब मान लो कि अगर जो कंपनी है वो इनफ पैसा डाल ही नहीं रही है इसमें, छः छः महीने बाद डाल तो रही है पर कुछ थोड़ा सा ही पैसा डाल रहा है, कुछ कुछ पैसा डाल रही है, तो फिर क्या है कहीं ना कहीं ये क्या है आपने बनाया बट क्या आपका पर्पज फुलफिल हो जाएगा? नहीं, क्योंकि उस टाइम पे आपके पास उतनी मनी इसमें इकट्ठी नहीं होगी, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि there may not be adequate fund. क्या होता है कि uh, मतलब उस टाइम पे एडिक्वेट फंड नहीं होता है, हो पाता उसमें, ठीक है, कि हम अपनी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को क्या है वो मीट कर सके या फिर रिप्लेस कर सके अपने एसेट को जब हमें जरूरत है। फिर बोल रहे हैं this can lead to financial strains, जो कहीं ना कहीं ऑटोमेटिकली फिर फाइनेंशियल बर्डन डालता ही है कंपनी के ऊपर, ठीक है। फिर आपको उस टाइम पे क्या है एडिशनल फंडिंग करनी पड़ती है अपने पुराने डेट को पे करने के लिए। नेक्स्ट है मिसमैनेजमेंट ऑफ फंड्स। क्या बोल रहे हैं, in ineffective management of sinking fund, मतलब जो Sinking Fund है ना उसकी मैनेजमेंट भी अच्छी होनी चाहिए। ऑब्वियसली बात है आप उसमें पैसा डाल रहे हो तो वहाँ पे होल्ड करके तो रखोगे नहीं, क्योंकि टाइम वैल्यू ऑफ मनी का भी कंसेप्ट लगता है इसमें। तो आप उसको जो मनी सेट असाइड करो उसको भी कहीं ना कहीं लगाओगे ताकि क्या है इसमें से भी क्या है थोड़ा सा रिटर्न मिल सके। तो अगर वो आपने इफेक्टिवली मैनेज किया है तो बेनिफिट होता है, अदरवाइज अगर आपने क्या इनइफेक्टिवली मैनेज किया है तो ये भी एक प्रॉब्लम होती है इसके साथ। जैसे यहाँ लिखा है अगर आपने पुअर इन्वेस्टमेंट कर दी उस पैसे के साथ या फिर मिसयूज हो गया उस फंड का, तो कहीं ना कहीं क्या है फिर हमारी जो एबिलिटी थी कि हम फ्यूचर ऑब्लिगेशन को मीट कर सकेंगे वो क्या है कहीं ना कहीं हैम्पर हो जाएगी। देन है प्रूडेंट FinancialManagement. अगर एक प्रूडेंट का कंसेप्ट हम लेके चले तो वहाँ पे क्या हमें ये देखना है कि हम इस तरीके से अपने फंड को मैनेज करें ताकि हम क्या अपने ऑब्जेक्टिव को, फाइनेंशियल गोल्स को क्या अचीव कर सके। नेक्स्ट है चेंजिंग फाइनेंशियल कंडीशन। अब ऑब्वियसली बात है कि जो इकोनॉमिक डाउनटर्न्स और अनएक्सपेक्टेड फाइनेंशियल चैलेंजेस आते ही है जो कि इंपैक्ट करते हैं एंटिटी की एबिलिटी की, वो टाइम टू टाइम जितना पे कर रही है क्या पता कहीं ना कहीं वो एबिलिटी क्या है थोड़ी इफेक्ट हो जाए, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल सिक्स मंथ बाद उन्होंने वन लाख डालने उसमें, पर कुछ इकोनॉमिक डाउनटर्न चल रहा है या कुछ भी चल रहा है, ठीक है, स्पेसिफिकली कुछ कोई भी इशू चल रहा है, तो उस टाइम पे क्या है क्या पता वो रिक्वायरमेंट फुलफिल ना हो, तो ये भी क्या है कहीं ना कहीं फिर कंपनी इनेबल हो जाती है कि आ, मतलब ये कह सकते हैं कंपनी अनेबल हो जाती है वहाँ पे पैसा डालने के लिए, जो कि उन्होंने क्या किया था, मतलब डिसाइड किया था कि इतना हम डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है this can result in shortfall when the fund are needed. तो फिर कहीं ना कहीं उस टाइम पे शॉर्टफॉल पड़ जाता है जब हमें फंड चाहिए होता है उस रिजर्व फंड से, Sinking Fund से। देन है इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएशन। अब क्या बोल रहे हैं, if the sinking fund is invested, अगर आप वो Sinking Fund है उसको इन्वेस्ट कर रहे हो तो fluctuation in interest rate can affect the fund growth. तो ऑब्वियसली बात है आपने वो जो पैसा है उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करना है। अब हर कहाँ इन्वेस्ट करना है, क्योंकि हर इन्वेस्टमेंट में क्या है, जो इंटरेस्ट रेट है वो क्या होता है, अलग अलग होता है। तो ये बोल रहे हैं कि अगर लो रिटर्न मिल रहा है आपकी इन्वेस्टमेंट में तो कहीं ना कहीं वो हिंडर कर रहा है फंड की एबिलिटी कि जो वो एकुमुलेट कर सकती थी और ज़्यादा पैसा बना सकती, आ, सकती थी सफिशिएंट रिसोर्सेज से, ठीक है। तो ये था हमारा क्या कि कुछ हमारे ये कह सकते हैं प्रॉब्लम आते हैं। अब हम क्या है समरी देख लेते हैं कि ओवरऑल हमें समरी भी लिखनी होती है। तो क्या बोल रहे हैं कि एड्रेस करना चाहिए जो भी ये पोटेंशियल इश्यूज आते हैं हमारे इसके साथ, ठीक है। एंटिटीज जो कंपनीज होती हैं क्या है उनको ज़रूरी होता है कि वो केयरफुली प्लान करें, मैनेज करें कि कैसे उनको Sinking Fund को यूज़ करना है, कैसे उसको मैनेज करना है इफेक्टिवली। रेगुलरली रिव्यू करना चाहिए कि जो हम कॉन्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटेजीज को अपना रहे हैं क्या वो ठीक है, एंड हमें क्या है मेक प्रूडेंट फाइनेंशियल डिसीजंस लेने चाहिए ताकि हम इंश्योर कर सके कि जो हमारा फंड है वो इफेक्टिव रहे, ठीक है, और हम फ्यूचर ऑब्लिगेशंस को क्या कर सके, टाइमली मीट कर सके। तो ये था हमारा Sinking Fund के बारे में, हमने उसके फीचर या ये कह सकते हैं कंपोनेंट्स पढ़े, उसके बाद हमने क्या इसके साथ प्रॉब्लम्स आती हैं या होती हैं वो पढ़ी, देन समरी पढ़ी। ऐसे ही आपका क्वेश्चन आएगा तो आपको अटेम्प्ट करना है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.